राम राम सभी भाइयों को। भाइयों, नंबरदार झंडू जी को आप जानते हैं? नहीं जानते ना? जी हाँ दोस्तों, ये गगौल गांव के थे। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि 1857 की क्रांति में नंबरदार झंडू गुर्जर जी का क्या योगदान था और कैसे इन्होंने 1857 की क्रांति को आगे बढ़ाया था। 10 मई 1857 को मेरठ में क्रांति के विस्फोट के बाद मेरठ के आसपास स्थित गुर्जरों के गांव ने अंग्रेजी राज की धज्जियां उड़ा दी थी। अंग्रेज़ों ने सबसे पहले उन गांवों को सजा देने पर विचार किया जिन्होंने 10 मई की रात को मेरठ में क्रांति में बढ़ चढ़कर भाग लिया था और उसके बाद मेरठ के बाहर जाने वाले आगरा, दिल्ली आदि मार्गों को पूरी तरह से रोक दिया था, जिसकी वजह से मेरठ का संपर्क अन्य केंद्रों से कट गया था। इस क्रम में सबसे पहले 24 मई को इख्तियारपुर पर और उसके तुरंत बाद 3 जून को लिसाड़ी, नूरनगर और गगोल गांव पर अंग्रेज़ों ने हमला किया। ये तीनों गांव मेरठ के दक्षिण में स्थित 3 से 6 मील की दूरी पर स्थित हैं। लिसारी और नूरनगर तो अब मेरठ महानगर का हिस्सा बन गए हैं। गगोल प्राचीन काल में ऋषि विश्वामित्र की तपस्थली रहा है और इसका पौराणिक महत्व है। नूरनगर, लिसाड़ी और गगोल के किसान उन क्रांतिवीरों में से थे जो 10 मई 1857 की रात को घाट पांचली, नंगला आदि के किसानों के साथ कोतवाल धन सिंह गुर्जर के बुलावे पर मेरठ पहुंचे थे। अंग्रेजी दस्तावेजों से यह साबित हो गया है कि कोतवाल धन सिंह गुर्जर के नेतृत्व में सदर कोतवाली की पुलिस और इन किसानों ने क्रांतिकारी घटनाओं का अंजाम दिया था। इन किसानों ने कैंट और सदर में भारी तबाही मचाने के बाद रात 2 बजे मेरठ की नई जेल तोड़कर आठ सौ उनतालीस कैदियों को रिहा कर दिया था। 10 मई 1857 को सैनिक विद्रोह के साथ साथ हुई इस आम जनता के विद्रोह से अंग्रेज ऐसे हतप्रभ रह गए कि उन्होंने अपने आप को स्थित दमदमे में बंद कर लिया। वह यह तक ना जान सके विद्रोही सैनिक किस ओर गए हैं। इस घटना के बाद नूरनगर, लिसाड़ी और गगोल के क्रांतिकारियों बुलंदशहर आगरा रोड को रोक दिया और डाक व्यवस्था भंग कर दी। आगरा उस समय उत्तर पश्चिम प्रांत की राजधानी थी। अंग्रेज आगरा से संपर्क टूट जाने से बहुत परेशान हुए। गगोल आदि गांव ने इन क्रांतिकारियों का नेतृत्व गगोल के झंडा सिंह गुर्जर उर्फ झंडू दादा कर रहे थे। उनके नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने बिजली बम्बे के पास अंग्रेजी सेना के एक कैंप को ध्वस्त कर दिया था। आखिरकार 3 जून को अंग्रेजों ने नूरनगर, लिसाड़ी और गगोल पर हमला बोला।
अंग्रेजी सेना के पास काराबाइनें थी और उनका नेतृत्व टर्नबुल कर रहा था। मेरठ शहर के कोतवाल विशन सिंह, जो कि रेवाड़ी के क्रांतिकारी नेता राजा तुलाराव का भाई था, जो अंग्रेजी सेना को गाइड का काम करना था, परंतु वह भी क्रांति के प्रभाव में आ चुका था। उससे गगोल पर होने वाले हमले की खबर वहां पहुंचा दी और जानबूझकर अंग्रेजी सेना के पास देर से पहुंचा। इसका नतीजा भारतीयों के हक में रहा। जब यह सेना गगोल पहुंची तो सभी ग्रामीण वहां से भाग चुके थे। अंग्रेजों ने पूरे गांव को आग लगा दी। विशन सिंह भी सजा से बचने के लिए नारनौल हरियाणा भाग गए। वहां वे अंग्रेजों से लड़ते हुए शहीद हो गए। कुछ दिन बाद अंग्रेजों ने फिर से गगोल पर हमला किया और बगावत करने के आरोप में नौ लोग राम सहाय घसीटा सिंह, रमन सिंह, हरजस सिंह, हिम्मत सिंह, कड़ेरा सिंह, सिब्बा सिंह बैरम और दरबार सिंह को गिरफ्तार कर लिया। इन क्रांतिवीरों पर राजद्रोह का मुकदमा चला और दशहरे के दिन इन नौ क्रांतिकारियों को चौराहे पर फांसी से लटका दिया गया। तब से लेकर आज तक गगोल गांव में लोग दशहरा नहीं मनाते हैं। दोस्तों, ये 1857 क्रांति के वो दर्दनाक किस्से हैं जिनको सुनकर हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और हमें गर्व होता है कि ऐसे ऐसे वीर गुर्जर हमारी कौम में थे, जिन पर हमें आज भी गर्व है कि कैसे उन्होंने अंग्रेज़ों से लोहा लिया था। तो दोस्तों, हम आज उस बलिदान को याद करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा लगता है कि अगर वो क्रांति उन लोगों ने नहीं लड़ी होती तो आज हम लोगों का अस्तित्व नहीं होता।